हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sangharsh ias के यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस video में बात करेंगे द्वीप समूह के बारे में, और ये ghatna chakra के जो पूर्वावलोकन है वो उसका नोट्स है। रिवीजन सीरीज चल रही है UPSC, सॉरी UP PCS और BPSC के लिए, ठीक है। और इसमें सिर्फ फैक्चुअल है, थोड़ा बहुत हम कंसेप्ट देखते हुए निकलेंगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा फैक्चुअल चीज़ें। और इतना अगर आप पढ़ लेते हैं तो ये मान के चलिए यार मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पे दी है कि जिससे अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है तो आप गलत करके मत आए। और ये चीज़ें आपको हंड्रेड परसेंट याद होनी चाहिए। यदि यहाँ से गलत करके क्वेश्चन आ रहे हैं तो ये मान के चलिए तो आप बाहर हो जाते हैं। टफ आएंगे तो सबके लिए टफ होते हैं, ठीक है, और वहाँ पे सबके लिए गेस मार्क होते हैं। लेकिन जो बच्चा सिलेक्शन श्योर होता है उसका, तो ये क्वेश्चन गलत करके नहीं आता। अगर ये क्वेश्चन गलत करके आ रहे हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन नहीं होगा। चलिए देखते हैं द्वीप समूह। हमारे पास द्वीप समूह जो है वो ये भारत का दो, आ, ये दक्षिणी वाला भाग है, जो दक्षिणतम भाग, ठीक है, दक्षिणी भारत। तो यहाँ पे आपके बंगाल की खाड़ी है और यहाँ पे अरब सागर, ठीक। तो अरब सागर है ये और ये बंगाल की खाड़ी। तो हमारे पास बंगाल के खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में यहाँ पे आपके आ, हमारे पास Andaman Nicobar द्वीप समूह ये है, और इधर साइड अरब सागर में और Lakshadweep, कौन सा Lakshadweep, उसकी राजधानी कवरत्ती, ठीक है, और Andaman Nicobar द्वीप के पोर्ट ब्लेयर। अब हम इनके बारे में देखेंगे और छोटे छोटे द्वीप समूह जो है अंडमान, मोस्ट तो ये बड़े वाले हैं और छोटे हैं, आ, उनके बारे में देख लेंगे। मन्नार के खाड़ी के में जो द्वीप हैं उनके बारे में देख लेंगे, एडम ब्रिज या फिर राम सेतु जो है इस तरह के हैं, उनके बारे में बारे में देखेंगे। और नेक्स्ट हम देखेंगे और जो आसपास विवादित जो भी द्वीप है उनके बारे में, ठीक है। चलिए बंगाल के खाड़ी के समूह वाले द्वीप देखते हैं। तो बंगाल के खाड़ी के मुख्य द्वीपों में Andaman Nicobar द्वीप समूह है, ओके। और Andaman Nicobar द्वीप समूह दस डिग्री चैनल, दस डिग्री चैनल द्वारा अलग अंडमान और निकोबार दो द्वीप समूह है। तो मान लीजिए ये आपका यहाँ पे भारत का, तो ये अंडमान, ये ऊपर अंडमान, नीचे निकोबार, ठीक है। तो ये यहाँ पे दस डिग्री चैनल है, दस डिग्री मतलब टेन डिग्री अक्षांश, उत्तरी अक्षांश, ठीक है, उसको बोलते हैं दस डिग्री चैनल, ठीक है। तो ये क्या होता है कि अंडमान और निकोबार दो द्वीपों को किसमें दस डिग्री चैनल से अलग किया है। इस चैनल का चौड़ाई लगभग एक सौ पचास किलोमीटर है। कितनी है? एक सौ पचास के दस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा के समानांतर है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह अंडमान और निकोबार केंद्र शासित प्रदेश है और ये बंगाल के खाड़ी में स्थित है। कहाँ पे दोस्तों? बंगाल की खाड़ी में। आगे चलते हैं, देखते हैं अंडमान जो द्वीप है वहाँ पे सर्वोच्च जो चोटी है इसकी, जो शिखर है, जो उसका नाम है सैंडल पीक। क्या नाम है? Sandal, saddle peak, saddle peak. Okay, sandal नहीं सैडल, सैंडल सब याद कर लीजिए क्योंकि हाँ सैडल, सैडल पीक, ठीक है। एंड सैडल पीक की जो ऊंचाई है ये सात सौ बत्तीस मीटर है। कितना है? सात सौ बत्तीस मीटर मीटर दोस्तों। उत्तरी अंडमान द्वीप पर दिगलीपुर है। कौन सा? दिगलीपुर के निकट स्थित है। कहाँ पे स्थित है? दिगलीपुर के निकट स्थित है। निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर माउंट थुलियर है। कौन सा है दोस्तों? सर्वोच्च शिखर माउंट थुलियर। आप याद कर लीजिए, निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर माउंट थुलियर, माउंट थुलियर ऐसे करके याद कर लीजिए, ठीक है। Saddle peak, sandal peak, saddle, saddle, sandal जो गर्ल्स पहनती है, सैंडल होता है वो उनके जो पैर में, ठीक है, जो एक प्रकार का स्लीपर होता है, ठीक है। तो ये सैडल याद कर लीजिए अंडमान का। फिर निको, निको से थुलियर, ठीक है, निको माउंट ग्रेट निकोबार द्वीप पर स्थित है। कहाँ पे? ग्रेट निकोबार द्वीप। कई सारे पार्ट उसके हैं, कई सारे द्वीप हैं, अलग अलग नाम दिया गया है। तो Andaman Nicobar जो द्वीप समूह है पाँच सौ बहत्तर द्वीप है। कितना दोस्तों? पाँच सौ बहत्तर। याद कर लीजिए कितना? पाँच सौ बहत्तर। ओके, लगभग पाँच सौ पचास द्वीप अंडमान द्वीप समूह में, फाइव फिफ्टी कितना? फाइव फिफ्टी अंडमान द्वीप समूह में, और लगभग ट्वेंटी टू कितना? बाईस द्वीप समूह आपके निकोबार द्वीप समूह में है दोस्तों। बैरन द्वीप जो है ना दोस्त, ये बंगाल की खाड़ी में, अंडमान में बैरन द्वीप एकमात्र ऐसा द्वीप है जो ज्वालामुखी है। कैसा है? ज्वालामुखी, वो भी एक्टिव ज्वालामुखी। और इसमें कुछ सालों के बाद इसमें इरप्शन होते रहते हैं, ओके, उद्भेदन होते रहते हैं, ठीक है। ये <clears throat> पोर्ट ब्लेयर से कितना दूर है? पोर्ट ब्लेयर जो राजधानी है 135 किलोमीटर दूर उत्तरी पूर्वी में अवस्थित है, ठीक है। मान लीजिए ये अंडमान, ये निकोबार है, तो इधर साइड है, ठीक है, यहाँ पे है जो कि आपके बंगाल खाड़ी में पड़ता है, बट थोड़ा से दूर है, उत्तर पूर्व में है, ठीक है। पोर्ट ब्लेयर से वन थर्टी पे। यह दक्षिण एशिया और भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। दक्षिण एशिया और भारत का एकमात्र सक्रिय कैसा है? एक्टिव ज्वालामुखी, ओके। इस ज्वालामुखी का पहला रिकॉर्डेड उद्गार seventy seventeen eighty seven, seventeen eighty seven में देखा गया था, सत्रह सौ सत्तासी में देखा गया, पहला बार इसका रिकॉर्ड किया गया जो एक्टिव है, ठीक है।
नेक्स्ट है, इसी सागर में नारकोंडम द्वीप है जो कि प्रसुप्त, प्रसुप्त मीन्स होता है कि ऐसा ज्वालामुखी जो यहाँ, ये भी एक्टिव टाइप का था बट अभी बंद है, लेकिन आने वाले भविष्य में ये यहाँ पे इरप्शन हो सकते हैं वोल्केनो का, ठीक है। तो ऐसे नारकोंडम द्वीप भी यहीं पे है, Andaman Nicobar के आसपास बंगाल खाड़ी में। अंडमान द्वीपों की उत्पत्ति तृतीय पर्वत श्रेणी जो टर्सरी, टर्सरी ये आपका अगर यदि हम बात करें क्रोनोलॉजी के अकॉर्डिंग तो जैसे आप देखते हैं पैलियोजोइक जो प्राथमिक है, इसके बाद फिर मेसोजोइक जो द्वितीयक है, इसके बाद सेनोजोइक। सेनोजोइक अंतर्गत एक टर्सरी क्रम की चट्टानें आती हैं और एक क्वाटरनरी क्रम की चट्टानें आती हैं, ठीक है। तो ये टर्सरी क्रम की चट्टानों के अंतर्गत तृतीय क्रम की पर्वत श्रेणी अराकान योमा के विस्तार से हुई है अंडमान द्वीपों का, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, शैल इस द्वीप के प्रमुख चट्टाने हैं। कैसे चट्टाने हैं यहाँ पे? बलुआ पत्थर, ठीक है, और चूना पत्थर, ठीक है, शैल। दक्षिणी अंडमान और ग्रेट निकोबार द्वीप समूह में बांडूर समुद्री जैव मंडली प्रारक्षित क्षेत्र है, आरक्षित क्षेत्र या प्रारक्षित क्षेत्र है बांडूर समुद्री। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद कर लीजिए। विश्व का सबसे बड़े और दुर्लभ बृहत्कार राबर केकड़े, कौन सा राबर क्रेब, क्रेब होता है giant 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 robber crack crab. तो बृहत्कार जो बहुत बड़े और दुर्लभ है और ये बहुत कम मिलता है, दुर्लभ में बहुत कम। बृहत राबर केकड़े के लिए प्रसिद्ध है कौन सा? बांडूर समुद्री जौ मंडली मंडली प्रारक्षित क्षेत्र। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद कर लीजिएगा, भूलिएगा मत। ऐसे क्वेश्चन पूछने के चांसेस है और ये पूछा हुआ है UPSC में, ऐसे क्वेश्चन काफ़ी पूछ लेता है कई बार। भारत में पूर्वी तट पर श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश के पुलकट झील के समीप है। अब देखते हैं, ये है, ये हमारा, ये तो आपका हो गया, ये पार्ट है तमिलनाडु का, ये आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच के एक बॉर्डर है जहाँ पे कौन सा पुलकट, पुलकट या पलकट जो भी है, पुलकट झील है, लेक है। इस लेक के पास आपका श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा द्वीप है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश और इसी के बॉर्डर पे, तो ये भी पूर्वी तट पे इम्पोर्टेंट है। और यहीं पे आपका सतीश धवन, सतीश धवन जो स्पेस एजेंसी है, ठीक है, सेंटर है यहीं पे, सतीश धवन केंद्र है।
तो पुलकट झील, श्रीहरिकोटा पुलकट झील के, पुलकट झील को बंगाल की खाड़ी में पृथक करता है। पुलकट झील जो बंगाल खाड़ी में पृथक करता है, अलग करता है। भारत में उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र यहीं पे है, ठीक है। तमिलनाडु में राम सेतु, राम सेतु एडम ब्रिज हमने बात की है। भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर धनुषकोडी से प्रारंभ होकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक आज श्रीलंका के उथले और जली भाग के रूप में विस्तारित है। अब देख लेते हैं इसका थोड़ा सा मैपिंग। ये हो गया हमारा भारत, और यहाँ से ऐसे करके ऐसे ऐसे करके तो यहाँ पे आपका श्रीलंका एरिया है। तो यहीं पर ये आपका पंबन द्वीप है, यहीं पे आसपास आपका एडम ब्रिज है, ठीक है। ये डूब चुका है, ठीक। धनुषकोडी मोस्ट इम्पोर्टेंट भारत श्रीलंका मन्नार द्वीप के बाद श्रृंखला उथले जलीय भाग में विस्तृत है। अब ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है आठ डिग्री चैनल। ये मिनिकाय भारत के और मालदीव के मध्य है। मिनिकाय भारत का जो Lakshadweep का लास्ट वाला द्वीप है और मालदीव जो एक छोटा सा द्वीप है, ये एशिया के अंतर्गत आता है, ठीक है। और नेक्स्ट है नौ डिग्री चैनल मिनिकाय और Lakshadweep के मध्य है, ठीक है। कवरत्ती कह सकते हैं, मिनिकाय और कवरत्ती के मध्य। दस डिग्री चैनल लघु अंडमान और कार निकोबार, मोस्ट इम्पोर्टेंट लघु लघु मतलब इस जो स्मॉल अंडमान है और एक कार निकोबार, कार निकोबार के मध्य दस डिग्री चैनल। डंकन पास लघु अंडमान और दक्षिण अंडमान में, लघु अंडमान और दक्षिण अंडमान के मध्य स्थित है डंकन पास। कोको जो है, कोको ये कोको द्वीप म्यांमार के पास, म्यांमार के अंतर्गत आता है कोको द्वीप, उत्तरी अंडमान के मध्य, उत्तरी अंडमान, ठीक है, यहाँ पे और यहीं पे है कोको चैनल और यहाँ पे कोको जो कि आपके म्यांमार के आसपास है। पाक स्ट्रेट, पाक स्ट्रेट आपका भारत ये हो गया, ये श्रीलंका हो गया, तो ये यहाँ पे पाक स्ट्रेट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य है, ठीक है। मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु और श्रीलंका के मध्य है, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ठीक है। अब अरब सागर के द्वीप समूह देख लीजिए, तो हम तो बंगाल के देखें, अब अरब सागर का जो Lakshadweep मोस्ट इम्पोर्टेंट है और छोटे छोटे बहुत सारे द्वीप है, उसको देखेंगे। केरल के मालाबार तट के पास Lakshadweep स्थित है, ठीक है। Lakshadweep बहुत छोटे प्रवाल, प्रवाल कोरल के बने हुए, क्यों कोरल रीफ के। कोरल रीफ क्या होता है दोस्तों? कोरल रीफ कुछ नहीं है, एक प्रकार का जो एल्गी होती है, शैवाल होता है, उसमें जूजेंथेनम नामक का जीव होता है। जब बहुत ज़्यादा ब्लीचिंग हो जाती है तो मर जाते हैं, तो उसके कारण से क्या बनता है, द्वीप बनते हैं, ठीक है। तो कोरल द्वीप कहलाते हैं। बाकी हम कोरल वाले चैप्टर में अच्छे से बात कर लेंगे, यहीं पर अगर सारे बात करेंगे तो फिर वो दिक्कत होगी, ठीक है। और कोरल एक सिलिट्रेंटा वर्ग के अंतर्गत आता है। कौन से वर्ग? सिलिट्रेंटा वर्ग। हम बात करेंगे जब एनिमल के और प्लांट के बारे में वहाँ पे, तो सिलिटेड सिलिट्रेटम वर्ग क्या होता है, किस तरह का होती है, तो ये सब मैं आपको बता देंगे, ठीक है। पहले इनको लाकाद्वीप और मिनिकाय द्वीप अमीनी द्वीप के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और Lakshadweep को उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका नाम Lakshadweep रखा गया। Lakshadweep है कौन सा? Lakshadweep 1973 में मोस्ट इम्पोर्टेंट। Lakshadweep जो है अरब सागर में केरल के कोची तट, कौन सा तट? कोची तट से 220 से 440 किलोमीटर की दूरी पर विस्तृत द्वीपों का समूह है। 220 से 440 किलोमीटर दूर पे है, काफ़ी लंबा दूरी है। यह भारत का केंद्र शासित प्रदेश है। कैसा है? केंद्र शासित। इसका कुल क्षेत्रफल बत्तीस वर्ग किलोमीटर में, कितना? ज़्यादा नहीं है, बत्तीस वर्ग किलोमीटर में। Lakshadweep समूह के द्वीपों की कुल संख्या छत्तीस है, तो थर्टी सिक्स है, ठीक है। मोस्ट इम्पोर्टेंट Lakshadweep के सबसे उत्तरी द्वीप, सबसे उत्तरी द्वीप समूह कौन सा? अमीनी द्वीप है। अमीनी द्वीप है। कितना? Lakshadweep के सबसे उत्तरी द्वीप समूह को अमीनी द्वीप। सबसे दक्षिणी द्वीप समूह को क्या कहते हैं? मिनिकाय। सबसे दक्षिणी द्वीप समूह को मिनिकाय कहते हैं। मिनिकाय शेष नौ डिग्री चैनल को पृथक करती है, ठीक है। मिनिकाय को और भागों को मिनिकाय जो है नौ डिग्री चैनल से अन्य जो Lakshadweep का पार्ट है उसको डिवाइड करता है, आ, अलग करता है। यह Lakshadweep का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है। Lakshadweep का दूसरा कवरत्ती, कवरत्ती Lakshadweep की राजधानी है। कवरत्ती द्वीप पर स्थित है, मोस्ट इम्पोर्टेंट। Lakshadweep सबसे बड़ा द्वीप एडरॉट और इंडरॉट अथवा इंडरॉथ। Lakshadweep का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? इंडरॉट अथवा इंडरॉथ, इंडरॉट एंड अथवा अंडरॉथ कह सकते हैं, जो आपको समझ में आए, जो भी किताब में दिया है। सबसे बड़ा द्वीप है एलिफेंटा द्वीप समूह मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया में है। एलिफेंटा द्वीप गेटवे ऑफ इंडिया ये है, ये मुंबई है और एलिफेंटा द्वीप यहीं पे है, ठीक है, अरब सागर के आसपास ही है। एलिफेंटा गेटवे ऑफ इंडिया है और 10 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। काफ़ी अच्छा खूबसूरत है एलिफेंटा द्वीप पर मैं गया हूँ और गेटवे ऑफ इंडिया भी देखा हूँ। सालसेट द्वीप, सालसेट द्वीप ये पश्चिमी तटीय क्षेत्र में महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। सालसेट जो मुंबई है वो सालसेट द्वीप के आस पास उसी पर है स्थित है। मुंबई और थाणे नगर इसी द्वीप पर स्थित है। मुंबई और थाणे नगर किस पे है? सालसेट द्वीप पे है, ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट। अपतटीय द्वीप, ऑफशोर आइलैंड्स, ऑफशोर island अपतटीय द्वीप गंगा के डेल्टा प्रदेशों में भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों मन्नार की खाड़ी के अनेक द्वीप स्थित है, ठीक है। ऑफशोर आइलैंड्स जैसे देखिए इन द्वीपों में पीरम खंबात की खाड़ी में मोस्ट इम्पॉर्टेंट, भैंसला, काठियावाड़, ये सब तो इम्पोर्टेंट है यार दोस्त, जो पूर्वी और पश्चिमी तटों मन्नार की खाड़ी में अनेक द्वीप हैं ऑफशोर वाले अपतटीय थे, ठीक है, द्वीप।
गंगा के डेल्टा प्रदेश में भी है। तो पीरम भैंसला काठियावाड़, पीरम खंबात के खड़े, पीरम खंबात के खड़े में भैंसला काठियावाड़, ऐसे याद कर लीजिएगा दोस्त। कोई ट्रिक बनाना हो बना लीजिएगा, हम अपने अकॉर्डिंग ट्रिक बनाते हैं तो हमें याद होता है, बट आप अपने अकॉर्डिंग से ट्रिक बना के याद कर लेंगे तो आपको याद रहेगा, ठीक है। तो ट्रिक जो होनी चाहिए खुद की उन बनाई होनी चाहिए, ठीक। दीव, बैदा, नोरा, पिरतन और करुण करुण भार। हमारी कोशिश है आपको सिर्फ चीज़ें बता दिया जाए क्या पढ़ना है क्या नहीं, बाकी आपको ही याद करना है, ठीक है। करुण भार, कच्छ तट और खड़िया बेट, आलिया बेट, नर्मदा तापी, ठीक है। खड़िया बेट, आलिया बेट, आलिया से याद कर लीजिए, नर्मदा तापी के आसपास। खड़िया बेट भी याद कर लीजिए उसी से। करुण भार, कच्छ तट और पिरतन, नोरा, ठीक है, देव, पैदा, ये सब कहाँ पे? कच्छ तट के आसपास है वहाँ। एंड बूचर करंजा क्रॉस मुंबई के पास है। बूचर करंजा क्रॉस कहाँ पे? मुंबई के पास। Bhatkal pigeon cock Saint Mary Mangalore के तट के पास है। अंजदीव गोवा तट के पास है। वाइपिन कोच्चि के पास है। व्हीलर एपीजे अब्दुल कलाम ये कहाँ पे है? एपीजे अब्दुल कलाम ये आपके उड़ीसा चांदीपुर वहाँ पे है व्हीलर द्वीप। इसके बाद महानदी ब्राह्म ब्राह्मणी के मुहाने के पास है, ठीक है, महानदी ब्राह्मणी। न्यूमूर और गंगा सागर गंगा डेल्टा में, ये भी बंगाल के खाड़ी में है, पश्चिम बंगाल के आसपास है, भारत के एक अच्छे प्रमुख द्वीप है, ठीक। न्यूमूर ये समझ लीजिए, ये यहीं पे आसपास है, विवादित है न्यूमूर। और गंगा सागर ये बंगाल बांग्लादेश कहता है कि मेरा है और भारत कहता है मेरा है, ठीक है। आ, कुछ दिन पहले डूब गया था, अभी फिर ये ऊपर आया है। कोरी क्रीक अथवा निमिषिका एक ज्वारी क्रीक होती है, एक ज्वारी क्रीक होती है, ठीक है। भारत और एवं पाकिस्तान के मध्य विवादित सर क्रीक कच्छ के रण में स्थित है। कैसा है विवादित सर क्रीक? सर क्रीक क्या होता है? ये कुछ ऐसा भाग होता है जो दलदली क्षेत्र में आता है, पानी भी थोड़ी रहता है, थोड़ा दलदल रहता है, ऐसे क्षेत्र को क्रीक कहा जाता है, ठीक है। सर क्रीक जो विवादित है भारत और पाकिस्तान में, छियानवे किलोमीटर लंबा है, जल जली दलदली क्षेत्र है। कैसा क्षेत्र है दोस्त? जली दलदली क्षेत्र। भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध में दोस्तों, कैसे भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत को अलग करता है। यह भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत को अलग करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट मुख्य विवाद कच्छ और सिंध के बीच समुद्री सीमा का निर्धारण करता है। कच्छ और सिंध के बीच समुद्री सीमा फिलहाल इस क्षेत्र में भारत पर नियंत्रण कर रहा है, बरकरार है भारत का नियंत्रण। अब हम देखते हैं दोस्त कि भारत के राज्य के केंद्र शासित प्रदेश और राज्य देखेंगे, ठीक है। फटाफट करते हैं यार, नहीं तो अभी एग्जाम आपका आने वाला है तो ज़्यादा टाइम तक हम ज़्यादा टाइम लगाएंगे तो और अन्य सब्जेक्ट कैसे ख़त्म करेंगे, रिवीजन करेंगे।
बहुत सारे सब्जेक्ट का रिवीजन करवाना है सारे लगभग। 26 जनवरी 2020 से भारत को 28 राज्य और कितने आठ केंद्र शासित प्रदेशों में डिवाइड किया गया। भारत की राजधानी नई दिल्ली है और भारत में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के अतिरिक्त जो राष्ट्रीय राजधानी है N C R national capital region, तो इसके अंतर्गत हरियाणा के कुछ जिले आते हैं, फरीदाबाद, गुरुग्राम, मेवात, रोहतक, सोनीपत, रेवाड़ी, झज्जर, पानीपत, पलवल, भिवानी, महेंद्रगढ़, जींद, करनाल जिले ये सब आते हैं। उत्तर प्रदेश के देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है उत्तर प्रदेश के, कई बार पूछ लेता है जो यूपी पीसीएस दे रहे हैं तो याद होना चाहिए। मेरठ आता है, गाजियाबाद आता है, एक हो गया, दो हो गया, हापुड़ हो गया, तीन हो गया, गौतम बुद्ध नगर चार, बुलंदशहर पाँच, मुजफ्फरनगर छः और शामली सात और बागपत आठ जिले आते हैं। राजस्थान के अलवर और भरतपुर आता है। ये इतने जिले हैं जो आपके एनसीआर के अंतर्गत आते हैं, नेशनल कैपिटल रीजन के अंतर्गत आते हैं। और अब भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने महापंजीयन पंजीयक कार्यालय के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि दृष्टि से पांच बड़े राज्यों में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, ठीक है, इसके बाद महाराष्ट्र, फिर उत्तर प्रदेश। चौथे नंबर पर हमारा यूपी आता है। एज ए क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कौन सा आता है? राजस्थान आता है, फिर एमपी आता है, फिर महाराष्ट्र आता है, ठीक है। मोस्ट इम्पोर्टेंट याद कर लीजिएगा। और ये यूपी जो दे रहे हैं तो यूपी के वर्ग किलोमीटर कितने क्षेत्र में है? चौबीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। चौबीस हज़ार नौ सौ, चौबीस हज़ार नहीं है दोस्त, दो लाख चालीस हज़ार, कितना, सॉरी, दो लाख चालीस हज़ार, दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है वो यूपी का क्षेत्रफल। कितना? दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है यूपी की क्षेत्रफल। गुजरात इसके बाद आता है, एक लाख छियानवे हज़ार है और तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस, अच्छा राजस्थान का है, ठीक है। मोस्ट मान राजस्थान की याद कर लीजिए, यूपी का बाकी छोड़ दीजिए। आपका 2011 के जनगणना के उसमें भारत की जनसंख्या की दृष्टि से पांच बड़े राज्य, सबसे बड़ा कौन सा है? अरे भाई ये हमारा यूपी आ गया, यूपी है, करीब 20 करोड़ जनसंख्या आसपास है। महाराष्ट्र, इसके बाद बिहार, फिर पश्चिम बंगाल, फिर Andhra Pradesh. UP, U M B, U M B, Bihar, Paschim Bengal, west, M B, B M W होता है ना, बी एम डब्ल्यू कर दीजिए, एम बी एम डब्ल्यू ऐसा कुछ, आंध्र प्रदेश ये, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा का स्पर्श करने वाले आठ राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं?
हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उत्तराखंड है और दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश। मध्य प्रदेश की सीमा वर्तमान में पाँच राज्यों से, ये इम्पोर्टेंट है, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र से लगती है। एमपी के पाँच राज्यों से लगती है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और तेईस अंश ट्वेंटी फाइव मिनट उत्तरी अक्षांश पे कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित है। ठीक है, आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम संशोधन 2014 के अनुसार आंध्र प्रदेश की सीमाएं उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु। किससे है? लगभग केरल के छोड़कर साउथ में आंध्र प्रदेश के तमिलनाडु से लगता है, कर्नाटक से भी, तेलंगाना से भी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा से, पाँच राज्यों से। तेलंगाना के राज्य की सीमा छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश से लगती है, चार से तेलंगाना लगती है। ठीक है, यदि पुदुचेरी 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 केंद्र शासित प्रदेश के यनम क्षेत्र को जोड़ा जाए तो सीमा छह राज्यों केंद्र शासित प्रदेश से लगी मानी जाएगी। कर्नाटक की सीमा आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, गोवा। कर्नाटक सीमा किससे? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, गोवा, केरल, तमिलनाडु, छह राज्यों से। मतलब ये मान के चलिए कर्नाटक लगभग साउथ के सारे राज्यों से टच होता है। देख लीजिए केरल भी, अगर देखिए कर्नाटक यहाँ पे है तो यहाँ पे केरल से, यहाँ से आपके तमिलनाडु से, यहाँ पे आपके किससे, आंध्र प्रदेश से, तेलंगाना से भी बीच में, ठीक है। इसके बाद फिर आपका महाराष्ट्र, इधर गोवा भी, तो मतलब छह राज्यों से टच होती है। ठीक, आगे चलते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। केरल की कर्नाटक और तमिलनाडु से, पुदुचेरी केरल की सीमाएं तीन राज्यों से। अब फटाफट देख लेते हैं लोग आगे क्या है। भारत के राज्य केंद्र शासित प्रदेश, ये फटाफट है, ये यूपी है, मैप में देख लीजिए कहाँ कहाँ पे यनम देख लीजिए, ये इम्पोर्टेंट है आपका, कराईकल, यनम, पुदुचेरी, माहे, ये ये इम्पोर्टेंट है। पुदुचेरी के चार जिले, एक यनम है, दूसरा कराईकल है, पुदुचेरी खुद से है और माहे है जो आपके केरल में है। ये चारों याद कर लीजिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। बाकी जो आप सब जानते हैं, ठीक है, चलते हैं। तमिलनाडु की सीमाएँ जो है केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश तीन से, पुदुचेरी, कराईकल क्षेत्र मोस्ट नंबर चार केंद्र शासित लगी हुई मानी जा सकती है, ठीक है। पंजाब राज्य की सीमाएँ राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश से, जम्मू कश्मीर से लगी हुई है। छत्तीसगढ़ राज्य की सीमाएँ देख लीजिए कहाँ कहाँ से लगी है, उत्तर से प्रदेश से छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश से, उड़ीसा से, झारखंड से, आंध्र प्रदेश से, तेलंगाना से, महाराष्ट्र। अरे बहुत बड़ा के ऐसे करके है ना, तो इस तरह से यहाँ से यूपी, फिर आपका इधर झारखंड, एमपी, इधर साइड एमपी, फिर आपका उड़ीसा, फिर आपका नीचे आंध्र प्रदेश, फिर उसके बगल में तेलंगाना, इधर आंध्र प्रदेश, इधर तेलंगाना, बीच में इधर महाराष्ट्र, तो ऐसे इसका पूरा लगा हुआ है, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्यों में सात बहनों के नाम से प्रसिद्ध है। अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, ये सेवन सिस्टर के नाम से जाना जाता है। असम राज्य की सीमाएँ सात राज्यों से मिलती हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट। असम सीमा जो स्पर्श करती है पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय। एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि सिक्किम से नहीं लगती असम की सीमाएँ, ठीक है। असम की पश्चिम बंगाल से लगती है, अरुणाचल से प्रदेश से लगती है, आपके नागालैंड से लगती है, मणिपुर से लगती है, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर से भी लगती है, मिजोरम से लगती है और त्रिपुरा से लगती है, मेघालय से लगती है, मणिपुर सबसे लगती है, ठीक है। मणिपुर पूर्वोत्तर राज्य का भारत का छोटा और एवं स्थलबद्ध राज्य है। मणिपुर जो है बहुत छोटा है और स्थलबद्ध राज्य है, मतलब ये लॉक लैंड, लॉक लैंड मतलब स्थलबद्ध है, लैंड लॉक होता है, सॉरी लैंड लॉक होता है, लैंड लॉक है, ठीक है, स्थल बंद है, चारों ओर से स्थल से घुमा है, बॉर्डर नहीं लगती और कोई पानी या इस तरह का नहीं है। इस राज्य के कुल क्षेत्र का कितना ये है आपका दो बाईस हज़ार तीन सौ आपका सत्ताईस वर्ग किलोमीटर, बाईस हज़ार तीन सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर, जो संपूर्ण भारत का भू सतह का पॉइंट सेवन प्रतिशत है, ठीक है। कितना है? पॉइंट सेवन प्रतिशत है। मणिपुर का कुल भूमि का अठारह सौ तिरालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र नदी घाटी बेसिन से संबंधित है। मणिपुर की बानवे प्रतिशत भूमि पहाड़ी और पर्वतीय किस्म के है। भूमि भूमि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भूमि फोमेडीज, फोमेडीज बोलते हैं। फोमेडीज मणिपुर के लोकटक झील, तैरने वाले झील के छोटे छोटे भूखंड द्वीप में पाया जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट एक है ये फोमेडीज। इसका इनका निर्माण लटकी हुई सिल्ट के बधे अपतरणों, मिट्टी के अन्य जैविक पदार्थों और सड़ती हुई वनस्पतियों से हुआ है। फोमेडीज विलुप्त प्राय हर हिरण जो होता है, हरिण बोल दिए इसमें हिरण है, हिरण प्रजाति जो है संगाई, हिरण प्रजाति संगाई के प्राकृतिक निवास स्थान है। मोस्ट इम्पोर्टेंट है लोकटक झील में। और अट्ठाईस अट्ठाईस उत्तरी अक्षांश रेखा अरुणाचल प्रदेश के मध्य भाग से होकर गुजरती है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार ये इम्पोर्टेंट भारत वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस अरुणाचल प्रदेश में लगभग 80 प्रतिशत वनावरण के अंतर्गत आता है। अरुणाचल प्रदेश में 80 प्रतिशत, यहाँ लगभग 12 प्रतिशत वनाच्छादित क्षेत्र है। राज्य के रक्षित प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के नेटवर्क में अंतर्गत है। इसके बाद हम देखते हैं राजस्थान का मरु क्षेत्र विश्व का सबसे घना बसा मरु मरुस्थल है। तिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। अनुमानतः दस हजार वर्ष पुराना। यहाँ केवल चालीस से साठ प्रतिशत क्षेत्र कृषि हेतु उपयुक्त है। सिंचाई सुविधाओं में विकास के फलस्वरूप शुद्ध बोए गए क्षेत्र में वृद्धि के कारण चारागाह क्षेत्र के विस्तार पर कुप्रभाव पड़ा है। कैसा पड़ा है दोस्तों? कुप्रभाव पड़ा है। कर्नाटक भारत का जनसंख्या की दृष्टि से आठवां, जनसंख्या की दृष्टि से कितना दोस्तों? आठवां। कर्नाटक भारत की जनसंख्या दृष्टि से आठवां, कौन सा? आठवां, और क्षेत्रफल की दृष्टि से छठवां सबसे बड़ा राज्य है। सूचना प्रौद्योगिकी के गढ़ के गढ़ इस राज्य की IT power house, IT power house या सिलिकॉन स्टेट जैसे नामों से भी पुकारा जाता है, जो आपका कर्नाटक बेंगलोर है। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमेशा पूछता रहता है। कर्नाटक में ही भारत की सिलिकॉन वैली के, के नाम से बेंगलुरु शहर, सिलिकॉन वैली बेंगलुरु शहर, सिलिकॉन वैली जो सिलिकॉन कहाँ पे है, ये आपका ये कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया कहाँ? अमेरिका में। वो वहाँ पे आपका सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं। तो भारत में अगर सॉफ्टवेयर की कोई बनाया जाता है, बेंगलुरु में बनाया जाता है। इस नाम से सिलिकॉन वैली के नाम से, उसी के उपनाम से जाना जाता है बेंगलुरु। ठीक है, बंगलोर आपका, ठीक है, बेंगलुरु। मलनाड ये कर्नाटक का एक पहाड़ी प्रदेश है जो घने जंगलों से आच्छादित है। पाट अंचल, पाट अंचल जो है छोटा नागपुर प्रदेश में अवस्थित है। इस क्षेत्र में ऊंचे पहाड़ी शिखर होते हैं। कौन सा? उस ऊंचे पहाड़ी शिखर होते हैं दोस्तों। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए। छोटा नागपुर पठार क्या है, ज़्यादा मिनरल्स के लिए फेमस है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोयले पाए जाते हैं। अच्छा, ये झारखंड राज्य में अवस्थित है और झारखंड कोयले के लिए क्या संपन्न राज्य है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आप देखते हैं आंध्र प्रदेश के कोल्लूर की खान जो है विश्व प्रसिद्ध है हीरा के लिए। किसके लिए? कोहिनूर हीरा जो होता है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है आंध्र प्रदेश से, इसको भी याद कर लीजिए। ऐसे क्वेश्चन अगर आप गलत करके आएंगे तो समझ लीजिए आप सिलेक्शन से बाहर हो जाएंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन है हम बात कर रहे हैं। इसी कारण राज्य में भारत का कोहिनूर हीरा कहा जाता है। कौन? ये आपका कोल्लूर जो है आंध्र प्रदेश का। विदर्भ क्षेत्र मोस्ट इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र का उत्तर पूर्वी प्रदेश है। विदर्भ ज़्यादा करके यहाँ पे बारिश नहीं होती है, ये आपका जो वर्षा होती है वो वृत्ति छायावृत्ति क्षेत्र के अंतर्गत आता है। नागपुर अमरावती दो डिवीजन हैं जो विदर्भ वाले क्षेत्र हैं। इसके अंतर्गत महाराष्ट्र के नागपुर, अमरावती और चंद्रपुर, अकोला, वर्धा, बुल्ढाना, यावतमाल, भंडारा, गोंदिया, वाशिम, ये कुछ विदर्भ क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। विदर्भ कई बार विवाद में रहता है एक्चुअली। और ये नागपुर मोस्ट इम्पोर्टेंट है, यहाँ के सबसे संपन्न जो सिटी है नागपुर और गढ़चिरौली है, ठीक है। लातूर महाराष्ट्र का राज्य एक जिला है जिसका मुख्यालय लातूर में है। समुद्र तल से औसत 632 मीटर ऊंचाई पर स्थित है। और इस जिले तेईस सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे में भीषण भूकंप आया था, मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये। सबसे अगर पूछ लिया लातूर कहाँ पे है, महाराष्ट्र में, यहाँ पे क्या है, भूकंप आया था। और लातूर में भूकंप आने के कारण से वहाँ पे बाढ़ था वो डैमेज हुआ था, किस जिसके कारण से बाढ़ भी आई थी। ये इंपॉर्टेंट बात है। लातूर कई बार इम्पोर्टेंट कई क्वेश्चन पूछ लेता है। तो आज हम लोग यहाँ तक बात कर रहे हैं, नेक्स्ट video हम देखेंगे केंद्र शासित प्रदेश के बारे में। और ये ज़्यादा बड़ा video नहीं है, रिवीजन के तौर पे हम लोग कर रहे हैं, फटाफट कर लेते हैं, ठीक है। यदि video अच्छा लगता है दोस्तों लाइक कर दिया करें यार दोस्त, लाइक कर दिया करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर नहीं किए होंगे कर लीजिएगा, और शेयर कर दीजिए करिए, ठीक है। बाकी अच्छा लगे तो ज़रूर कर दिया करिए, कमेंट डाल दिया करिए जो भी अगर दिक्कत हो। धन्यवाद, thank you so much.